हम जो प्रश्न देख रहे हैं छत्तीसगढ़ी भाषा से, जो आपके नए पैटर्न के हिसाब से आपका व्यापम में और पीएससी में ये प्रश्न शामिल किया गया है, जिसमें दस नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा दस अंकों का, चाहे आप व्यापम की तैयारी करें चाहे पीएससी का। और सबसे पहली बात मैं आपको कहूँगा कि अभी राजस्व निरीक्षक यानी कि आरआई यानी कि रिवेन्यू इंस्पेक्टर, साथ ही अमीन पटवारी है ना, अमीन पटवारी, और आने वाले भर्तियां हैं हॉस्टल वार्डन, एसआई भर्ती में सभी में अभी भाषा से सम्मिलित सिलेबस के हिसाब से आपका छत्तीसगढ़ी भाषा से प्रश्न शामिल कर दिया गया है, ठीक है। और रही बात लेबर इंस्पेक्टर का, तो लेबर इंस्पेक्टर का पद निकल कर आ चुका है चौंतीस पदों पर, लेकिन उसका एग्ज़ाम डेट अभी घोषित नहीं किया गया है, यानी कि ऑनलाइन आवेदन का प्रारंभिक तिथि बहुत ही जल्द आपको देखने को मिलेगा। अगर आप आने वाली भर्ती आने वाली भर्ती के बारे में आप जानना चाहते हैं या तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर बिल्कुल कराया जा रहा है। सबसे पहले अगर आप लोग को कहूँगा कि अगर जो लोग पहली बार हमारे चैनल को देख रहे हैं तो सबसे पहले वीडियो को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और बेल आइकन घंटी को ऑल पर सेट कर लीजिएगा। आज से जो सब्सक्राइब किए हैं उसी को नोटिफिकेशन भेजा जाएगा और तैयारी करने वाले कंटिन्यू कीजिएगा, क्योंकि व्यापम आपको एक से डेढ़ माह का समय दिया जाता है। कितने माह का? एक से डेढ़ माह का आपको समय दिया जाता है, वो है ना। इसलिए कह रहा हूँ अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, है ना। व्यापम आपको एक से डेढ़ माह का समय दिया जाता है। ओके, चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं बच्चों। तो पहला है आपका वह पुत्र जो कोख से अंतिम बार पैदा हुआ है, ठीक है, उसे क्या कहते हैं? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। आंसर मैं आपको बता ही दिया हूँ। चलिए मैं डायरेक्ट आपको आंसर बता रहा हूँ, उसके बाद नेक्स्ट पार्ट में आपको टेस्ट के रूप में करेंगे, ठीक है। कोख पोंछना। दूसरा है दांत दिखाने वाले के लिए छत्तीसगढ़ी शब्द है दांत निपोर। देखिए इसमें छत्तीसगढ़ी भाषा पढ़ने में और बोलने में बहुत ही मज़ा आता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए उब जाना के लिए छत्तीसगढ़ी पर्यायवाची शब्द है अस्कट, ओके। और छत्तीसगढ़ी शब्द झुलफुलहा का अर्थ होता है शाम को समय, शाम का समय। अब उसी को क्या कहा जाता है? सूर्यास्त का समय, ठीक है। क्लियर हुआ?
ये कपिला शब्द का अर्थ क्या होता है? तो देखिए जो कपिला शब्द का अर्थ होता है सफ़ेद, सफ़ेद रंग की गाय, सफ़ेद रंग की गाय, ठीक है। जो सफ़ेद रंग की गाय होता है या भूरे रंग का, उसको कपिला का अर्थ कहते हैं, ठीक है। और ये घोघिया पठारी आपके व्यापम में पूछा गया है, जो घोघिया पठारी पी एस सी में एग्जाम में भी देखने को मिला था, है ना। तो जो घोघिया पठारी होता है श्राद्ध कर्म संपन्न कराने वाला ब्राह्मण होता है। आपका आंसर डी होगा। बड़हर का अर्थ क्या है? बड़हर का अर्थ होता है आपका बड़ौदा। और छत्तीसगढ़ी भाषा में भंदई, ये बहुत ही अच्छी ज़बरदस्त क्वेश्चन है ये भंदई। अब देखिए हर एक एग्ज़ाम में अब छत्तीसगढ़ी भाषा शामिल कर दिया गया है। छत्तीसगढ़ी भाषा से आपका हर एक एग्ज़ाम में न्यू पैटर्न के हिसाब से दस नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे, है ना। अब जैसे देखिए अगर गणित का बीस तीस तीस नंबर प्रश्न पूछा जाता था, जिसमें आपका अब रीजनिंग और मैथ्स दोनों मिलाकर अब बीस नंबर होगा, है ना। मतलब क्वेश्चन थोड़ा सा इसमें कम कर दिया गया है और छत्तीसगढ़ी भाषा को मिलाया गया है। तो भंदई का अर्थ होता है आपका चप्पल, ठीक है। छत्तीसगढ़ी में जानवरों को बांधने की रस्सी को क्या कहा जाता है? ये आप सभी को मालूम है, गिरमा। कितने को मालूम नहीं है कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। और आप बताइएगा कि व्यापम में किस एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं। अभी तो हाल ही में देखिए शिक्षक भर्ती का एग्ज़ाम निकला है, उसी प्रकार अभी I T का है, ठीक है। I T यानी कि प्रशिक्षण अधिकारी, प्रशिक्षण अधिकारी का है ना, दो ही वैकेंसी अभी आया है। और ये पेंडिंग में है आपका, पेंडिंग में है आपका चौंतीस पदों पर भर्ती लेबर इंस्पेक्टर का, जो कि अभी क्लास चल रही है, ठीक है। चौंतीस पदों पर जो भर्ती निकल कर आई है लेबर इंस्पेक्टर, यानी कि एक मिनट ना, ये जो लेबर इंस्पेक्टर है आपका सहायक श्रम निरीक्षक, श्रम निरीक्षक के पदों के लिए जो क्लास चल रही है आपके लिए, ठीक है, वही है। छत्तीसगढ़ी भाषा से इसमें प्रश्न पूछे जाएंगे लेबर में, है ना, श्रम निरीक्षक, सहायक निरीक्षक, उप निरीक्षक के लिए। और आने वाली भर्तियाँ हैं, पटवारी है, है ना, लाइनमैन है, ये सब कंटिन्यू आएगा अभी। पटवारी है, लाइनमैन है, उसी प्रकार आपका हॉस्टल वार्डन है, ए डी ओ है, ये सभी आएगा, आपको वैकेंसी देखने को मिलेगा। तैयारी करना चाहते हैं ना, बिल्कुल कंटिन्यू कीजिएगा, वॉच कीजिएगा, डेली क्लास करते रहिएगा। और आप सब, ये ज़रूरी नहीं है कि आप सब्सक्राइब किए हो, मुझे उससे कोई मतलब नहीं है। आप लोग सब्सक्राइब कर रहे हो ना कर रहे हो, उससे मुझे कोई दिक्कत नहीं है। बस मुझे क्लास लेना है और बच्चों को आगे बढ़ाना है, ठीक है। मैं हमेशा नहीं कहता कि सब्सक्राइब करो मेरा चैनल सब्सक्राइब करो, अगर आपको अच्छा लगता है तभी सब्सक्राइब करोगे ना। अगर देखो जो कंटिन्यू मैं क्लास ले रहा हूँ, आपको जो क्लास अच्छा लगेगी तभी आप सब्सक्राइब करेंगे, ना कि ज़बरदस्ती सब्सक्राइब करोगे, है ना। मैं वही कह रहा हूँ कि देखिए आपको पढ़ाई करना है, सब्सक्राइब करके छोड़ना है ऐसी बात नहीं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करोगे, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। आपको जो मैं रीडिंग करा रहा हूँ वॉच, वो आपको पसंद आना चाहिए, है ना। तो चलिए, ये जो जानवरों के बांधने की रस्सी को गिरमा कहा जाता है और सदरी बोली आपका जसपुर में है, सदरी बोली आपका जसपुर में बोला जाता है। कहीं पर कोई डाउट हो तो कमेंट कर सकते हैं ना। और कौन सी क्लास लाएं आप लोग बताइएगा। आज से नया बैच प्रारंभ हुआ है, है ना, और आज आपका ग्यारह मई है, है ना, ग्यारह मई है, लेकिन दस मई से प्रारंभ किया गया है नई बैच, न्यू बैच प्रारंभ किया गया है। जाके आप कंटिन्यू वॉच कीजिएगा। अगर प्लेलिस्ट तैयारी करना चाहते तो पूरा वीडियो वॉच कर लीजिएगा प्लेलिस्ट का। मैं हॉस्टल वार्डन का करा दिया हूँ, ए डी ओ का करा दिया हूँ, पटवारी का भी हो चुका है, फिर भी एक नई बैच प्रारंभ किया गया है दस मई से, ठीक है। आज आपको ग्यारह मई है, यानी कि एक दिन हो रहा है, और बिल्कुल तैयारी करते रहिएगा। वीडियो नहीं देखा जाके डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक बहुत सारा वीडियो दिया गया है, जाइए देखिएगा। और सबसे पहले बात मैं कहूँगा कि अगर WhatsApp में जुड़ना चाहते हैं तो यहाँ पर लिंक दिया गया है, नीचे जाके देख लीजिएगा, जुड़ जाइएगा। WhatsApp दिया गया है, लिंक नीचे है, जाके जुड़ जाइएगा। चलिए, लरिया बोली आपका कहाँ बोला जाता है? महासमुंद, महासमुंद में, ठीक है। क्यों बोला जाता है आप बताइएगा कमेंट करके। पति द्वारा तरा गई नारी को क्या कहा जाता है? ये एग्जाम में हमेशा पूछता है, एक ना एक एग्जाम में आता ही है, एक ना एक एग्जाम में व्यापम में पूछता है। ये पति द्वारा त्यागी गई नारी को क्या कहते हैं? छंडवे कहा जाता है, छंडवे, है ना, छंडवे कहा जाता है। हल का छत्तीसगढ़ी शब्द क्या है? पर्यायवाची शब्द नांगर। रंधनी खोली किसे कहते हैं? ये सभी को मालूम है, रसोई घर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अरकट्टा का अर्थ क्या होता है? ये जो अरकट्टा है आपका, है ना, छोटा रास्ता। लमचोची का मतलब होता है लंबी चोंच वाली चिड़िया।
लुरकी का मतलब होता है आभूषण, जो आपके ये देखिए ये सब आभूषण वगैरह से प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। लुरकी का मतलब होता है आभूषण, और इनमें से कौन सा भिन्न है? तो इनमें से जो भिन्न है आपका छेरी, क्योंकि देखिए यहाँ पर घोंघी, बिच्छी और जोंक के तीनों तालाब और मिट्टी में पाए जाते हैं, जबकि छेरी पाया जाता है आपका पृथ्वी में ही पाया जाता है भाई, लेकिन ये तीनों से बिल्कुल भिन्न है ना भाई, ये पानी में थोड़ी पाया जाता है। हम लिख रहे थे, छत्तीसगढ़ी वाक्य का होगा? हमन लिखत रहेन, एकर होथे छत्तीसगढ़ी वाक्य, हमन लिखत रहेन, ये दे ऑप्शन में देगा, ठीक है। कुरा ससुर का अर्थ क्या होता है? कुरा ससुर, ये देख ये देख ये दे, दे ना, ये देख कुरा ससुर, जेठ ला कथेगा, जेठ ला मतलब भाई के बड़े, भाई के बड़े ला का कथे? जेठ कथे ना, ठीक है। ये आज के लिए छत्तीसगढ़ी भाषा के बीस क्वेश्चन लाए रहे तुम्हार मन बर गा, ये दे है ना। तो छत्तीसगढ़ी भाषा ला तुम्हार मन बर ला रहे हैं, बीस बीस क्वेश्चन ला रहे हैं। और आगे देखना चाहत हो तो वीडियो ला कंटिन्यू करो और वॉच करो, ठीक है। पूरा वीडियो लास्ट तक देखो और हमारे चैनल में जो पहली बार आए हवाए तो वीडियो ला अगर पसंद आते तो सब्सक्राइब कर लो, है ना। और पसंद नहीं आई तो वीडियो डिसलाइक कर सकते हो, है ना, डिसलाइक कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। वीडियो पसंद आते तो लाइक करो, वरना डिसलाइक करो। अगर कंटिन्यू करना चाहते हो तो बिल्कुल वॉच करो वीडियो ला और डेली देखो और तैयारी करो, है ना।